Amit Bhardwaj is making a very good point that it is very unlikely that there could be other support coming in because it's seen as an anti-social element group. However, we'll wait and watch about what happens next to that. Jitendra, I want to come to you because आप इतना closely agencies को track कर रहे हैं, जिस तरह से ये chain trail था, कुछ तो रीजन होगा कि चाहे स्टेट की सरकार भाजपा की है या कोई और सरकार है, चाहे कांग्रेस की है, हर स्टेट में कोऑर्डिनेटेड एक्शन स्टेट पुलिस के साथ, nia के साथ परमिट किया गया, परमिशन दी गई। इसका ये भी मतलब है या जो मैसेजिंग दिख रही है कि सरकारें हैं चाहे किसी भी स्टेट की हो, वो मान के चल रही हैं कि पीएफआई में कंट्रोवर्सी तो है, इश्यूज तो है और रेड करना इस वक्त जरूरी है।
बिल्कुल पूजा, इन्हीं तमाम मुद्दों को लेकर के इस तरीके की बड़ी कार्रवाई की गई है, क्योंकि जिस तरीके से पिछले कुछ दिनों में इंफॉर्मेशन आ रही थी, चाहे वो खुफिया एजेंसी हो या फिर इसके अलावा nia हो या दूसरी एजेंसीज हो, लगातार ये इंफॉर्मेशन आ रही थी कि popular front of india और इससे जुड़े हुए जो संस्थान हैं, इससे जुड़े हुए जो लोग हैं, उनकी गतिविधियां संदिग्ध हैं, जिसके आधार पर nia ने एक बड़े स्तर पर डॉजियर भी तैयार किया था। और उसके बाद उन्होंने जब इस तरीके की जानकारी हासिल कर ली, फिर इस तरीके का पैन इंडिया कार्रवाई की गई। आपको बता दें कि जिस तरीके से प्रवीण नेत्तारू, जो कि कर्नाटक में उनकी हत्या की गई, उस हत्या में भी कई लोगों के नाम आ रहे थे जो कि पीएफआई की गतिविधियों में वो लोग संलिप्त थे। तो इस तरीके की जब जानकारी आई तो उसके बाद से ही प्लान इस तरीके का तैयार हुआ कि इनकी गतिविधियां रेडिकल एक्टिविटीज में किस तरीके से शामिल हैं। इसके अलावा ये भी बताया जा रहा है कि popular front of india और इससे जुड़े हुए जो संस्था है, उन तमाम लोगों की तरफ से फाइनेंसिंग भी की जा रही है, जिसमें टेरर फाइनेंसिंग की बात कही जा रही है। उसके लिए बाकायदे विदेशों से भी फंडिंग आती है। उस फंडिंग के लिए किस तरीके से ईडी ने ट्रैक किया, इसकी भी जानकारी ईडी की तरफ से साझा की जाएगी। लेकिन आपको बता दें कि आज जिस तरीके से पूरे देश भर में ये पूरा ऑपरेशन 200 के आसपास जो nia के अधिकारी और रेड टीम जो शामिल थी, वो सारे लोग इसमें शामिल थे। और इसके साथ साथ रातों रात इस तरीके का ऑपरेशन किया गया, क्योंकि ये आशंका थी कि अगर दिन में इनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है तो हंगामा हो सकता है, इसलिए बाकायदे सीक्रेट प्लान तैयार करके इस तरीके की कार्रवाई की। पर आपको बता दें कि popular front of india के पिछले कई दिनों में उससे जो जुड़े हुए संस्थान हैं, उनकी गतिविधियां कई राज्यों में देखी गई, चाहे वो झारखंड हो, bihar हो, कर्नाटक हो, तमिलनाडु हो, केरल हो।
जी।
केरल में तो सबसे ज्यादा इनकी गतिविधि देखी जा रही थी। इसके बाद जब उनको ट्रैक किया गया, आईबी के द्वारा जब उनको ट्रैक किया गया, तो बहुत सारे लोगों की संलिप्तता टेरर फाइनेंसिंग में शामिल थी। इस वजह से इतनी बड़ी कार्रवाई आज की।
गतिविधियों के बारे में हमें बताएं, क्योंकि आप बहुत इंपॉर्टेंट बात कह रहे हैं। ये सिर्फ कर्नाटका केरला में जाए हो रही है रेड्स, bihar झारखंड में भी इनकी गतिविधियां देखी जा रही हैं, तो उनका क्या मतलब है? What sort of activities, Jitendra, were being tracked by the Intelligence Bureau and the agencies?
देखिए पूजा, अभी हाल ही में nia की तरफ से छापेमारी 40 जगहों पर की गई थी, जो कि तेलंगाना के निजामाबाद से जुड़ा हुआ केस था।
जी।
इस केस में जो कराटे टीचर है अब्दुल कादिर, उसके यहाँ एक कैंप चलता था। उस कैंप में कई एक्टिविटीज को शामिल किया गया था, जिसमें कराटे के नाम पर तो कैंप चलाया जाता था, लेकिन वहां पर रेडिकल एक्टिविटीज सिखाई जाती थी। इस बात को लेकर के nia की तरफ से यूएपीए के तहत मामला दर्ज किया गया और उसके खिलाफ कार्रवाई की गई। 40 जगहों पर nia ने छापेमारी इस पूरे मामले में किया था। इसके अलावा आपको बता दें कि केरल में इससे पहले कई जो आरएसएस लीडर की हत्याएं हुई हैं, उन हत्या में भी किसी न किसी रूप में popular front of India का हाथ आ रहा था।
जी।
तो इन तमाम चीजों को लेकर के सबूत इकट्ठे किए गए। उस सबूत के आधार पर पैन इंडिया जो ये पूरा ऑपरेशन किया गया, इसमें फुलवारी शरीफ की अगर बात करें तो वहां पर पंपलेट मिले थे, जिसमें ये बताया जा रहा था कि गज़वा ए हिंद स्थापित करने की कोशिश की जा रही थी, जिसमें पीएफआई से जुड़े हुए पंपलेट मिले थे। तो इस तरीके की जानकारियां जो एजेंसीज हैं उनके पास मौजूद थी। उसके बाद कार्रवाई की गई। हालांकि हंगामा popular front of India की तरफ से भले ही किया जा रहा हो, लेकिन उनके अंदर झांक करके देखें तो वहां पर इस तरीके की जानकारी जरूर मिलेगी कि किस तरीके से वो लोग रेडिकल एक्टिविटीज में शामिल थे, जिसके आधार पर यह कार्रवाई हुई है।
जी। जितेंद्र, हमें ये जरूर बताएं एक बार, क्योंकि आपने ये न्यूज ब्रेक करी सबसे पहले India Today पे। अब एक एक करके कौन से स्टेट्स हैं जिसमें पीएफआई के अगेंस्ट रेड करी जा रही है? पहले कुछ नाम निकले थे, क्या आप हमें और राज्यों के नाम बता सकते हैं where these raids are being taken place, because this is pan India across the country? How many states, Jitendra?
अब पूजा, सबसे ज्यादा जो 50 जगहों पर रेड केरल में की जा रही है, इसमें popular front of India से जुड़े हुए लोग हैं। आपको बता दें, दूसरा उत्तर प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का जो इलाका है, यहाँ पर पीएफआई की एक्टिविटीज देखी जा रही थी। तमिलनाडु है, Karnataka, Telangana, इसके अलावा 10 ऐसे राज्य हैं जहां पर इस तरीके की रेड nia की तरफ से और ईडी, इन तमाम एजेंसियों की तरफ से किया जा रहा है।
Ji.
बताया जा रहा है कि इनमें से 100 से अधिक लोगों को nia की तरफ से अरेस्ट भी किया गया है, जिनसे पूछताछ की जाएगी और पूछताछ करने के बाद इनसे जब नए खुलासे होंगे तो उसके आधार पर आने वाले दिनों में और रेड्स हो सकती हैं। तो इस तरीके की बातें कही जा रही हैं। बताया जा रहा है कि nia ने बाकायदे इसके लिए कई महीनों से प्लान तैयार किया था और उस प्लान के पीछे ये था कि अलग अलग जगहों पर उनकी जो एक्टिविटीज देखी गई थी, चाहे वो कर्नाटक हो, bihar हो, झारखंड हो, उत्तर प्रदेश हो, इन तमाम जगहों पर पिछले कुछ दिनों में activities Popular Front of India और उससे जुड़े हुए संगठन की देखी गई थी। उसके आधार पर एक रिपोर्ट तैयार की गई, फिर ये कार्रवाई पैन इंडिया की गई और जिसका आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से popular front of India से जुड़े हुए लोग हंगामा अलग अलग राज्यों में कर रहे हैं।